हेलो दोस्तों, बी DKDian फील इंडियन, एक और लॉन्ग क्वेश्चन जिसका नाम, चैप्टर का नाम है Ranga's Marriage. हमने आपको पहले भी हमने आपको बताया है कि पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है और जो इसके शॉर्ट आंसर बने हुए हैं वहां पर पूरी कहानी सुनाई है रंगा की शादी की, ठीक है। उसी का एक long question, what kind of a person do you think the narrator, यानी जो नरेटर का मतलब हम पहले भी बता चुके हैं, नरेटर का मतलब होता है कथावाचक, कहानी को कहने वाला। जो नरेटर है वो किस टाइप का व्यक्ति है आपको बताना। इंट्रोडक्शन सब में सेम अपना। The present question has been taken from an important lesson. Lesson का नाम लिख दीजिए Ranga's Marriage, written by Masti Venkatesh Iyengar, ठीक है। अबाउट नरेटर इनके बारे में पूछा है तो हमने हेडिंग डाल ली अबाउट नरेटर और लिखेंगे the narrator of the story is Shyama, ठीक है। जो श्याम है वो स्टोरी के नरेटर है। इन the beginning, beginning यानी स्टार्ट में, शुरुआत में, बिगिनिंग का मतलब होता है शुरुआत में। He says that the title of this story is Ranga's Marriage. वो स्टार्ट में कहते हैं कि जो कहानी है इसका टाइटल है रंगा की शादी, ठीक है। He says that the mention of his village is not found in any geography book, यानी जो उनका गांव है वो किसी ज्योग्राफी की किताब में नहीं मिलेगा, किसी नक्शे पे नहीं है। But it is the most important village in Mysore, लेकिन मैसूर में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट गांव है, बहुत अच्छा गांव है जहां पे लोग आते हैं, घूमते हैं और मौज लेते हैं। The author is a witty person. Witty का मतलब वो एक हाजिर जवाब व्यक्ति है, जैसे नहीं कोई तुरंत पूछा तुरंत उसकी बेइज्जती कर दी या तुरंत अच्छे से जवाब दे दिया, हाजिर जवाब व्यक्ति है। He describe the effect of English language on the life of the villagers, यानी गांव वालों की जिंदगी ऊपर इंग्लिश का क्या प्रभाव पड़ा है उसके बारे में वो आराम से जवाब देता है, बताता है, ठीक है। कि 10 साल पहले इतना ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं था, जब रंगा पढ़ के इंग्लिश बाहर से आता है तो लोग उसे देखने के लिए भीड़ इकट्ठी होती कि भाई क्या जो इंग्लिश पढ़ के आया, कहीं ऐसा तो नहीं इसके सींग निकल आए हैं या क्या हो क्या गया है। तो कुल मिला के लोग उसे देखते हैं, जब देख लेते नहीं वैसा ही लग रहा है देखने में तो फिर चले जाते हैं, ठीक है। Life of the villagers, the writer is a tactful man, यानी एक व्यवहार कुशल आदमी है। तो नंबर एक तो हाजिर जवाब है, नंबर दो टैक्टफुल यानी व्यवहार कुशल है। He has a special love for Ranga, Ranga के लिए उसके दिल में स्पेशल प्यार है। अ यंग मैन जो रंगा था, he wants to get him married to Ratna, वो रत्ना के साथ उसकी शादी कराना चाहता है। The niece of his friend Rama Rao, Rama Rao की जो भतीजी है, उसके दोस्त रामा राव की जो भतीजी है रत्ना, उसके साथ में वो उसकी शादी कराना चाहता है। But Ranga is not in a mood of marry, लेकिन रंगा शादी के मूड में नहीं होता। ही मेक्स अ प्लान, वो एक प्लान बनाता है। Ranga agrees to marry Ratna, जिसके बाद रंगा शादी करने को तैयार हो जाता है। Thus the narrator is an interesting person, यानी एक रोचक व्यक्ति है जो तरह तरह की खुरापात करता है, लोगों को बताता है, उसके बारे में बताता है और साथ ही साथ प्लान बना के रंगा की शादी भी कराता है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन उम्मीद करते हैं आपके काम में आएगा। जुड़ जाइए इस चैनल से, बन जाइए DKDian, फील कीजिए कुछ इंडियन जैसा। हम फिर मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में एक और लॉन्ग क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।